सर्वप्रथम हम अपने गुरुजनों के श्री चरणों में शीश झुकाकर नमन करते हैं और आप सभी के शुभ स्वास्थ्य के लिए मंगल कामनाएँ करते हैं। आपने कई बार हमें मैसेज किया है और फ़ोन से भी कहा है कि आप अपने संस्थाओं के बारे में जानकारी दीजिए, आप अपने कोर्स के बारे में जानकारी दीजिए और प्राकृतिक चिकित्सा के बारे में जानकारी दीजिए। तो आज मैं इन तीनों की संक्षिप्त में सारभूत जानकारी देता हूँ। सबसे पहले ये देखें कि प्राकृतिक चिकित्सा क्या है। प्राकृतिक चिकित्सा एक सर्वश्रेष्ठ चिकित्सा पद्धति है जो प्रकृति की है, भगवान की है। यह सरल है, सस्ती है, सुलभ है, हानि रहता है और जड़ से रोगों को ठीक करती है। इसमें मिट्टी, पानी, धूप, हवा, जिन तत्वों से हमारा शरीर बना हुआ है उसी के ज़रिए चिकित्सा की जाती है। और ये कहावत भी है कि मिट्टी, पानी, धूप, हवा सब रोगों की एक दवा। हम केवल अपना भोजन सुधार और इन्हीं तत्वों के ज़रिए शरीर के हर प्रकार से रोगों से बचा व छुटकारा पा सकते हैं। और ये प्राकृतिक पद्धति शारीरिक, मानसिक और आध्यात्मिक का सच्चा स्वास्थ्य हमें प्रदान करती है। अब आप आइए हमारे संस्थान के बारे में। हमारे कई संस्थान हैं जिनमें स्वास्थ्य की दृष्टि से दो मुख्य संस्थान हैं। एक arogya kendra है जो Sant Hirdaram yoga and nature cure centre के नाम से है, और दूसरा है Sant Hirdaram medical college of naturopathy and yogic science for womens. इन दोनों का जो इस्टाब्लिशमेंट है वो हमारे सदगुरु ब्रह्मलीन परमहंस संत शिरोमणि हृदयराम साहब जी के आशीर्वाद व प्रेरणा से हुआ है, जिनका वर्तमान में उनके परम शिष्य श्रद्धेय सिद्ध भाव जी के मार्गदर्शन में संचालित हो रहे हैं। तो प्राकृतिक चिकित्सा केंद्र जो है उसमें बिना दवा बिना ऑपरेशन के ट्रीटमेंट किया जाता है और वहाँ पर ये तीन तरह की फैसिलिटी उपलब्ध है। एक ओपीडी, माना उसमें कुछ पेशेंट्स जो आते हैं वो सुबह ट्रीटमेंट करवा के चले जाते हैं, जिसमें दो घंटा करीबन लगता है। दूसरा है हमारे इंडोर फैसिलिटी, जहाँ पर हमें सौ बेडेड हॉस्पिटल है, जहाँ पर बाहर से लोग आते हैं, रह करके अपना ट्रीटमेंट लेते हैं। दूसरा एक ये है कि हर महीने में दस दिन का एक शिविर लगाया जाता है, एक कैंप लगाई जाती है जो रेसिडेंशियल रहती है, जिनमें हर प्रकार के जो भी रोग हैं इन दसों दिनों में ही उनकी बॉडी का डिटॉक्सिफिकेशन करके और रिमूव किया जाता है। और जो डिटॉक्सिफिकेशन किया जाता है बाहर से जो नेचुरल है, मिट्टी पट्टी, लपेट, एनिमा, कटी स्नान, रीढ़ स्नान, गर्म पेनान, steam bath, acupressure, acupuncture, physiotherapy, panchakarma, yoga, juice therapy, diet therapy के ज़रिए किया जाता है और अंदर से अपक्वार और जूस थेरेपी के द्वारा किया जाता है। और इन्हीं दस दिनों में जो बीमारियां रहती है उनके पैरामीटर्स पहले नोट किए जाते हैं और दस दिनों के बाद फिर पैरामीटर्स अपन रिपोर्ट करवाते हैं, पैथोलॉजी की टेस्ट करवाते हैं, जिससे काफ़ी रिड्यूस हो जाते हैं और जो पेशेंट है खुद अनुभव करते हैं कि हमें बिना दवा बिना ऑपरेशन के स्वास्थ्य लाभ मिल रहा है और उनकी दवाइयाँ भी धीरे धीरे कम हो जाती है इस कैंप में ही दस दिन के शिविर में। और इस कैंप में साथ में हम दस दिन की ट्रेनिंग भी देते हैं, डेढ़ घंटा सुबह, डेढ़ घंटा शाम को, जिसमें हर व्यक्ति को इतनी जानकारी देते हैं कि वो apna doctor खुद बने, किस तरह से वो यहाँ से घर जाएं तो फिर से दोबारा बीमार ना पड़ें, वो तरीके सिखाए जाते हैं। और बाई चांस अगर पड़ भी गए बीमार तो घर में जो उपलब्ध हमारे किचन में जो नेचुरल औषधियाँ हैं उनसे किस तरह से सारे रोगों को ठीक किया जाता है और जो वाशरूम में हमारे उपचार के साधन हैं उससे किस तरह से ठीक किया जाता है, वो पूरा हम ज्ञान देते हैं। मेन अपना डॉक्टर खुद बनना का मतलब ये है खुद कैसे बीमारियों को पहचाना जाए और कैसे उनके कारणों को जाना जाए और कैसे उनका निवारण सरल रूप से घर में किया जाए। दूसरा, यह जो चिकित्सा पद्धति है ये हमारे परमहंस संत शिरोमणि हृदयराम के द्वारा की गई थी, क्योंकि उनका उद्देश्य था कि संसार का हर व्यक्ति बिना दवा बिना ऑपरेशन के घर बैठे कैसे स्वस्थ रह सकता है, वो इन्होंने naturopathy के ज़रिए सबको देना चाहा है, जो अब वर्तमान में चल रही है और काफ़ी लोग ठीक हो रहे हैं। अब आप आ जाइए कोर्स के बारे में। ये जो चिकित्सा पद्धति आपने देखी और जो ट्रेनिंग दिया जो पेशेंट को हम देते हैं, वो एक रजिस्टर्ड BNYS doctors रहते हैं, उनकी टीम के द्वारा ट्रेनिंग भी दी जाती है और इलाज भी किया जाता है। ये BNYS जो रजिस्टर्ड डॉक्टर है ये कैसे बनाए जाते हैं, इसके लिए हमारे पास Sant Hirdaram medical college of naturopathy and yogic science है। यह जो है government of government of AYUSH department से रिकॉग्नाइज्ड है और जो मध्य प्रदेश मेडिकल साइंस जबलपुर से एफिलेटेड है। और यह जो कोर्स है ये वहाँ पर साढ़े पाँच साल का डिग्री कोर्स है। इसमें तीन साल तो जो MBBS का कोर्स रहता है जिसमें कोर्स पढ़ा जाता है एनाटॉमी, फिजियोलॉजी, माइक्रोबायोलॉजी, पैथोलॉजी, रेडियोलॉजी, वो सारे का सारा कोर्स इनको भी तीन साल तक वही पढ़ा जाता है। और लास्ट के जो दो साल का कोर्स है वो अपने एमबीबीएस वाले मेडि-, मेडिसिन लाइन में चले जाते हैं और ये naturopathy में चले जाते हैं। naturopathy में hydrotherapy, chromotherapy, mud therapy, diet therapy, acupressure, acupuncture, yoga, juice, panchakarma आदि ये उनको ज्ञान दिया जाता है जो जड़ से रोगों को ठीक करते हैं। यह डिग्री जो है वो इक्वलेंट टू एमबीबीएस की रहती है। जो वैल्यू एमबीबीएस doctor की है वही वैल्यू इस बीएनवाईएस doctor की है। दोनों गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज्ड doctor हैं। अब ये जो है दोनों संस्थाएं, एक संस्था जो शहीद हेमिकोलन एजुकेट सोसाइटी के द्वारा चलाई जाती है जो मेडिकल कॉलेज है, और जो हॉस्पिटल arogya kendra वो श्री संत प्राकृतिक साई योग संस्थान के द्वारा चला जाता है। तो इसमें जो कॉलेज है उसकी चार पांच मुख्य विशेषताएं। एक विशेषता यह है कि यह चैरिटेबल है। दूसरा है कि यह केवल गर्ल्स के लिए है, क्योंकि हमारे स्वामी जी कहते हैं गर्ल्स ही एक ऐसी हैं जो आगे चल करके उनको किचन देखना पड़ता है। अगर किचन सही है तो घर के सारे सदस्य स्वस्थ रहेंगे। तो इसलिए वहाँ पर किस तरह से भोजन बनाया जाए कि उनके पोषक तत्व नष्ट न हो और उस भोजन को ग्रहण करने के बाद जो रोग शरीर में वो भी निकल जाएं और नए रोग भी नहीं आए, वो पूरी कला सिखाई जाती है। इसलिए हमारे स्वामी जी का यही था कि यह कॉलेज केवल बच्चियों का ही होना चाहिए। और यह जो बच्चियों का कॉलेज है यह हमारे संत हिरदाराम गर्ल्स कॉलेज के कैंपस में ही है, जहाँ पर बहुत सारे कोर्सेज चलते हैं और यह पूर्ण रूप से सुरक्षित है। और बच्चियों के लिए वहाँ पर 500 बेडेड हॉस्टल भी है, जहाँ बहुत ही बढ़िया नीट एंड क्लीन है। और दूसरा, यह एक ऐसा कॉलेज है हिंदुस्तान में जहाँ पर केवल बच्चियाँ ही बच्चियाँ रहती हैं, पुरुष को वहाँ पर कोई एडमिशन नहीं है। तो बहुत ही तरीके से सुरक्षित है। और यह जो है कॉलेज में वही बच्चियाँ या गर्ल्स अप्लाई कर सकते हैं जिनका ट्वेल्थ बायोलॉजी से हो और वो भी 50% सब्जेक्ट से हो। और दूसरा, जिनकी age below seven minimum seventy years हो तो वो अप्लाई कर सकते हैं। तो हमारा आप लोगों से यही निवेदन है कि जो लोग आप लोग बीएससी एमएससी करते हैं उससे अच्छा है कि यह मेडिकल कॉलेज पर आप ज्वाइन करके और अपना स्वास्थ्य बनाइए, करियर भी बनाइए, औरों को भी आप स्वास्थ्य दीजिए और दूसरे लोग भी स्वस्थ रहें। हमारा यही निवेदन है। बाकी अधिक जानकारी के लिए आगे इस वीडियो को देखते जाइए, पूरा आपको मेडिकल कॉलेज की जानकारी मिलती रहेगी।
नमस्कार, संत हिरदाराम परिवार आप सभी का स्वागत करता है। आपके उच्चतम स्वास्थ्य एवं निरोगी जीवन की हम मंगलमय कामना करते हैं।
इस वीडियो के माध्यम से आज हम आपको हमारे naturopathy कॉलेज एवं naturopathy हॉस्पिटल के बारे में जानकारी देंगे। Madhya Pradesh medical science university Jabalpur से affiliated Sant Hirdaram medical college of naturopathy and yogic sciences for women Shaheed Hemu Kalani education society Bhopal के द्वारा संचालित भारत का एकमात्र ऐसा naturopathy मेडिकल कॉलेज है जो कि केवल कन्याओं की उच्चतम शिक्षा के लिए बना है। इस कॉलेज में एडमिशन के लिए आपको ट्वेल्थ क्लास में फिजिक्स, केमिस्ट्री, बायोलॉजी में मिनिमम 50% रिजल्ट के साथ पास होना अति आवश्यक है। naturopathy कॉलेज में आप बिना नीट के भी एडमिशन ले सकते हैं। अगर आपने नीट दिया है तो वह और भी अच्छा है। B N Y course M B B S, B A M S, B H M S की तरह साढ़े पाँच साल का मेडिकल डिग्री कोर्स है, जिसके पूरे होने से आप पूरे देश में कहीं भी लाइसेंस मेडिकल डॉक्टर के तौर पर प्रैक्टिस कर सकते हैं। जिस तरीके से आप एम बी बी एस करके एक एलोपैथी डॉक्टर बनते हैं, बी एम एस करके एक आयुर्वेदिक डॉक्टर, बी एच एम एस करके एक होम्योपैथी डॉक्टर बनते हैं, उसी प्रकार बी एन वाई एस करके आप naturopathy एंड yoga के डॉक्टर बनते हैं। naturopathy एंड yoga के डॉक्टर बनकर आप देश विदेश में पेशेंट्स का बिना दवाइयों के प्राकृतिक तरीके से, जैसे जल चिकित्सा, लंघनम, खान पान, योग चिकित्सा इत्यादि के माध्यम से इलाज कर सकते हैं। प्राकृतिक चिकित्सा एवं योग बीमारियों को जड़ से मिटाने की पद्धति के साथ साथ जीवन जीने की कला भी है। साढ़े पाँच साल के कोर्स के बाद आप एमडी भी कर सकते हैं। हमारे कॉलेज में आप क्लिनिकल naturopathy, क्लिनिकल yoga एवं क्लिनिकल एक्यूपंक्चर में एमडी कर सकते हैं। Sant Hirdaram medical college अपने स्टूडेंट्स को best education, best practical knowledge एवं हैंड्स ऑन ट्रेनिंग देने के लिए बेहतरीन आधुनिक सुविधाओं और सुसज्जित प्रयोगशालाओं का दावा करता है। स्टूडेंट्स की क्लिनिकल ट्रेनिंग हमारे teaching hospital Sant Hirdaram yoga and nature cure hospital में होती है, जो कि arogya kendra के नाम से भी प्रसिद्ध है। यह एक आउट पेशेंट हॉस्पिटल के साथ साथ 100 बेडेड इन पेशेंट हॉस्पिटल भी है, जहां हमारे स्टूडेंट्स एक्सपीरियंस डॉक्टर्स के मार्गदर्शन में इंटर्नशिप भी करते हैं। इसके अलावा स्टूडेंट्स को विभिन्न अस्पतालों में जैसे कि Seva Sadan eye hospital, TB hospital, cancer hospital एवं सिविल हॉस्पिटल में रोटेशनल ट्रेनिंग के लिए भेजा जाता है। साथ ही हम आपको बताते हैं कि यह एक अपकमिंग मेडिकल सिस्टम है जिसमें आपका फ्यूचर 100% सेफ एंड सिक्योर है। अगर आप बनना चाहते हैं फ्यूचर के डॉक्टर या अगर आप कॉलेज और हॉस्पिटल की अधिक जानकारी जानते हैं तो प्लीज़ हमें कांटेक्ट करें इस नंबर पर। धन्यवाद।